नमस्कार and welcome you all to study IQ. मैं हूं prashant dhawan. आज के समय पूरी दुनिया इस क्वेश्चन का आंसर ढूंढने की कोशिश कर रही है कि क्या Israel Iran पर अटैक करेगा। जैसे आप लोग जानते हैं, रिसेंटली Iran ने ड्रोन से, मिसाइल से बड़ा अटैक किया Israel पर। हालांकि 99% जो ये ड्रोन हैं ये डिस्ट्रॉय कर दिए गए। कुछ डैमेज Israel के एयर बेसिस को हुआ है, बट ओवरऑल Israel को ज्यादा कुछ नुकसान नहीं फेस करना पड़ा। नाउ क्वेश्चन यहां पर यह आता है, Israel इसके रिस्पॉन्स में क्या करेगा और इसका इंपैक्ट पूरी दुनिया पे, आप पे, मुझ पे, हम सब पे क्या होने वाला है। ऑलरेडी वैसे मैं आपको ये बता दूं, Iran ने जब Israel पे अटैक किया था तो ग्लोबल मार्केट्स में ऐसा पैनिक मचा, आपने देखा होगा यूएस स्टॉक मार्केट डाउन थी, इंडियन स्टॉक मार्केट डाउन थी, चाइनीज, जापानीज। आप अगर क्रिप्टो मार्केट देखोगे ना तो बिटकॉइन 8% गिर गया था जब Iran ने अटैक किया था Israel को। क्योंकि अब क्वेश्चन यहां पर यही है कि क्या अगर Israel एक बड़ा अटैक कर देता है Iran पर, फिर तो देखिए सोने की कीमतें, ऑयल की कीमतें, स्टॉक्स की वैल्यू, इन सब पर एक मैसिव इंपैक्ट आने वाला है। और ये बात सिर्फ मैं नहीं कह रहा, दुनिया भर के एक्सपर्ट्स कह रहे हैं कि मुश्किल दिन आने वाले हैं। ग्लोबल मार्केट्स बस एंटिसिपेशन से देख रही है कि क्या Israel बदला लेगा, क्योंकि देखो बदला जो ये वर्ड है ना, ये कभी खत्म नहीं होता। आप सोच कर देखिए, अब Israel मान लो Iran को अटैक करता है, Iran फिर कहेगा कि अब हम बदला लेंगे, और धीरे धीरे एस्केलेशन होती रहेगी, लगातार जो ये कॉन्फ्लिक्ट है बढ़ती रहेगी, और उसके बाद मिडिल ईस्ट में एक फुल स्केल वॉर भी हो सकती है। और यहीं पे मुझे एक कोट याद आती है महात्मा गांधी जी की, उन्होंने ये कहा था, an eye for an eye makes the whole world blind. ये जो कॉन्सेप्ट है ना कि तुमने हमें मारा था अब हम तुमको मारेंगे, अगर इसी सिद्धांत पर पूरी दुनिया चलती रही तो पूरी दुनिया अंधी हो जाएगी। क्योंकि अगर मान लो एक आदमी किसी की आंख लेता है तो वो बदले में उसकी आंख लेगा, धीरे धीरे जो ये बदले की भावना है फैलती रहेगी, इन दी एंड पूरी दुनिया का ही नुकसान होगा। तो अभी नीड आज के समय ये है कि Israel Iran दोनों कंट्रीज मैच्योरिटी दिखाएं और ग्लोबल गुड के लिए ये जो कॉन्फ्लिक्ट है अभी के लिए बस समाप्त कर दे। नाउ ये सब देखो मेरे कहने से ऐसा कुछ होता नहीं है। इवन ऋषि सुनाक आज के समय फोन कर रहे हैं Israel के प्राइम मिनिस्टर को, वेरियस कंट्रीज Israel को, Iran को, दोनों को कह रही हैं कि प्लीज अब और एस्केलेशन मत करना। इंडिया ने भी यही बात बोली है कि हम रीजन में और ज़्यादा टेंशन नहीं देखना चाहते। बट क्वेश्चन यहाँ पर यह आता है इन दी एंड कि Israel क्या निर्णय लेगा। दुनिया जो कह रही है वो एक तरफ है, Israel की सरकार क्या निर्णय लेगी, that is the main thing. और पिछले 24 घंटों में जो मैंने स्टेटमेंट्स देखी हैं Israel की तरफ से, इनकी मिलिट्री की तरफ से, उससे साफ साफ एक इंडिकेशन ये आती है कि Israel Iran को माफ़ करने के मूड में नहीं है। ये यूएन में और जगह कॉन्स्टेंटली एक बात कह रहे हैं कि Iran ने अपनी असली जो इंटेंशंस है, अपनी जो रियल फेस आप कह लीजिए, ये दुनिया के सामने दिखाया है। और रिसेंटली Israel की जो डिफेंस फोर्सेज हैं, इन्होंने ये एक मिनट की वीडियो भी पोस्ट करी है Iran के बारे में। जो वीडियो है ये मैं चाहता हूं आप देखें।
Who is the world's biggest sponsor of terrorism? Iran. Over the past four decades, Iran has exerted its power and continues strengthening its proxies. Hezbollah, the Houthis, Hamas, and many corrupt regimes like in Syria and Venezuela, among others. Iran's axis of terror primarily operates through weapon and financial distribution. They fund Hezbollah with over $700 million a year.
Now इन सब वीडियोस का जो मेन मैसेज आप देखोगे ना, तो वहां पे आपको मेन क्रक्स यही मिलेगा कि Iran आज के समय ग्लोबल फाइनेंसर है ऑफ टेररिज्म, मतलब दुनिया का सबसे बड़ा आतंकवादी देश ये Israel कह रहा है कि Iran है। और अब उसके बाद ना Israel के जो रक्षा मंत्री हैं उन्होंने रिसेंटली ये स्टेटमेंट दी है कि हम Iran को माफ़ नहीं कर सकते, हमें रिटेलिएशन करनी होगी। और आप यहाँ पे देख पाएंगे ये बात अमेरिकन मीडिया भी कवर कर रहा है कि Israel के डिफेंस मिनिस्टर ने ये बात ओपनली कही है यूएसए के डिफेंस सेक्रेटरी लॉयड ऑस्टिन को कि Israel के पास ऑप्शन नहीं है, Israel has no choice but to respond to the unprecedented missile and drone attack launched by Iran. Now अब अगला क्वेश्चन यहाँ पे आएगा, चलो ठीक है ये बदला तो लेंगे, मगर वो बदला कितना ज़्यादा तीव्र होगा, कितना इंटेंस होगा, ये मैटर करता है। क्योंकि Wall Street Journal, Washington Times के आप अगर आर्टिकल पढ़ोगे वहां पर वो लोग ये भी कह रहे हैं कि हो सकता है कि Israel एक सिंबॉलिक स्ट्राइक करे Iran की, क्योंकि Israel को आज के समय मिलिटरीली ज़्यादा बैकिंग नहीं मिल रही यूएस और यूरोप की Iran पे अटैक करने के मामले में। यूएसए ने अपने हाथ पीछे खींच लिए हैं। यूएसए ने कहा कि देखिए जब बात आई थी आपकी रक्षा की, जब Iran ने आप पे अटैक किया था तो हमने भी कई ड्रोन्स और मिसाइल्स को इंटरसेप्ट किया था। जॉर्डन जो यूएसए का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मित्र मुल्क देश है, जॉर्डन ने भी कई ये ड्रोन्स और मिसाइल्स हैं इनको इंटरसेप्ट किया। सेम काम किया यूके ने भी। मगर जब अटैक की बारी आएगी तब यूएसए ने कहा कि नहीं, हम आपका साथ नहीं देने वाले, क्योंकि इससे एस्केलेशन इतनी ज़रा बढ़ जाएगी, रशिया यहाँ पे इन्वॉल्व हो जाएगा। बट अगेन एक लार्जर क्वेश्चन यहाँ पर यह भी आता है कि क्या अगर Israel अकेला अटैक करता है Iran को तो उस केस में क्या Israel एक ज़्यादा सुपीरियर कंट्री बन के उभरेगा? इस टॉपिक पर बाय द वे मैं एक अलग से वीडियो बना रहा हूं कि मिलिटरीली ज़्यादा स्ट्रॉन्ग देश कौन सा है, Israel या फिर Iran. कल मोस्ट प्रॉब्ली आपको ये वीडियो मिल जाएगी काफ़ी इन डेप्थ डिटेल के साथ। मैं आपको समझाऊंगा कि इन दोनों कंट्रीज में कई इश्यूज को लेकर, एलाइज के इशू को लेकर, न्यूक्लियर डेटरेंस के इशू को लेकर, मिलिट्री के इशू को लेकर ज़्यादा एडवांटेज किसके पास है। क्योंकि इन दी एंड देखो हिस्ट्री में आपको बहुत से एग्जांपल मिल जाएंगे जहां पर एक छोटे कमज़ोर देश ने एक बड़े ताकतवर देश को हराया है या फिर उसको वॉर में फंसा दिया है। आज के समय ही एक एग्जांपल हम देख रहे हैं यूक्रेन रशिया का, तो एक प्रॉपर प्रेडिक्शन कर पाना कि एक कॉन्फ्लिक्ट में क्या होगा इट इज़ डिफिकल्ट, बट मैं आपको ये बता सकता हूं कि किस कंट्री के पास ज़्यादा एडवांटेज होगा। इस टॉपिक पर मैं एक अलग से वीडियो अपलोड करूंगा कल। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन आपका ये भी आ सकता है कि अगर हम कच्चे तेल की बात करें, एज इंडियंस हम पे सबसे बड़ा इंपैक्ट आने वाला है कच्चे तेल के दामों का।
जब Iran ने Israel पे फाइनली अटैक कर दिया था तो कच्चे तेल के दाम एक परसेंट गिर गए थे बढ़ने की जगह। ये क्यों हुआ था, ये मैं आपको बताता हूँ। देखो, पहली बात तो Iran ने ना Israel पे जो अटैक है ये अच्छे से अनाउंस करके किया था। तो जब सबसे पहले Iran ने यह कहा था कि Israel पे अटैक करेंगे, तभी कच्चे तेल के दाम बढ़ने स्टार्ट हो गए थे। आज के समय कच्चे तेल के दाम 90 डॉलर पर बैरल के आसपास है। आपको याद होगा यूक्रेन रशिया वॉर जब अपनी पीक पे था 2022 में, तब कच्चे तेल के दाम 120 डॉलर पर बैरल तक भी पहुंच गए थे। तो अभी देखो क्या है कि जो भी मार्केट्स हैं ये मान के चल रही हैं कि अब इसके बाद ज़रा कुछ नहीं होगा, Israel अटैक नहीं करेगा Iran को, बड़ा अटैक नहीं होगा। मगर Israel ने अगर एक बड़ा अटैक कर दिया Iran पर, ह्यूज अटैक हो गया और उसके बाद Iran कहता है कि ठीक है देखी जाएगी, हम अब ओपन यहाँ पे वॉर डिक्लेयर कर रहे हैं, तो उस केस में डेफिनेटली जो कच्चे तेल के दाम हैं ये बहुत ज़रा बढ़ सकते हैं और इसका एक बहुत ही एडवर्स इंपैक्ट आएगा इंडिया पे। ऑलरेडी आ रहा होगा। हमें 90 डॉलर पर बैरल्स कहीं से भी सूट नहीं करता। और याद रखिएगा आज के समय हम रशिया से भी कच्चा तेल उस स्केल पर नहीं परचेज कर रहे क्योंकि बहुत सारी जो रशियन कार्गो शिप्स हैं उन पे सैंक्शन लग चुके हैं यूरोप और यूएसए के। तो आने वाला समय देखिए काफ़ी मुश्किल होगा, डिफिकल्ट डिसीजन लेने होंगे कंट्रीज को, बट जो भी अपडेट होगी उस पर मैं आपके लिए वीडियोस लाता रहूंगा। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा कि हाल ही में किस कंट्री ने एक नई गोल्ड बैक्ड करेंसी लॉन्च करी है जिग के नाम से, क्योंकि इस कंट्री की करेंसी वैसे बिल्कुल बेकार हो गई थी, अब इन्होंने नई करेंसी लॉन्च करी है जिसकी वैल्यू गोल्ड की कीमत के हिसाब से डिटरमाइन की जाती है। तो ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, टर्की, जाम्बिया, जिम्बाब्वे या फिर साउथ अफ्रीका। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। जो लोग सही आंसर देंगे मैं कोशिश करूंगा कि उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूं ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही उत्तर क्या है। और हाँ, आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट जानकारी, आज आखिरी दिन है study iq की upsc कोर्स सेल का। आज रात 12 बजे ये सेल खत्म हो जाएगी। तो अगर आप एक कॉलेज स्टूडेंट हैं, आपके पास टाइम है एक दो साल का, रुक के आप आराम से प्रिपेयर करना चाहते हैं फॉर एक proper attempt at UPSC exam, तो कमेंट सेक्शन में जाइए इस वीडियो की और यहाँ पे आपको लिंक मिलेगा UPSC IAS बैच। इस लिंक पर क्लिक करके आप study iq का जो फ्लैगशिप कोर्स है ये कर सकते हैं परचेज। ये कोर्स प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू तीनों स्टेजेस में आपकी हेल्प करेगा। आपका प्रीलिम्स क्लियर होता है, आपको मेंस एग्जाम के लिए study iq दिल्ली बुलाएगा, आपका खर्चा उठाया जाएगा, आपको इंटरव्यू तक मेंटरशिप दी जाएगी और प्रीलिम्स में भी ऑब्वियसली आपके सारे सब्जेक्ट्स प्रॉपरली कवर किए जाएंगे, आपको लाइव क्लासेस मिलती है, डाउट सॉल्विंग सेशंस होते हैं। So this course can be purchased, but ये प्राइस पे मत कर देना। सिंपली यहाँ पर कोड यूज करिए पी डी टेन और एक मैसिव डिस्काउंट यहाँ पे आपको मिलेगा। The prices will follow lot. तीस महीने की वैलिडिटी के साथ आपको ये कोर्स मिलता है, तो टेक्निकली आप हर महीने के एक हज़ार रुपये से भी कम पे कर रहे होंगे for your UPSC preparation. So you can buy this course at study I Q dot com और यूज करिए code P D ten to get the maximum discount possible. इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.